महिंद्रा अपनी XUV700 के अंदर eight autonomous driving assistance system के साथ XUV700 को लॉन्च करने वाली है। और जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता दूं कि एट ऑटोनोमस ड्राइविंग फीचर्स आपको ना ही टोयोटा फॉर्च्यूनर में मिलते हैं, ना ही मिलते हैं आपको फोर्ड की इंडेवर में। और अगर मैं अपना खुद का ओपिनियन बताऊं तो मैं XUV700 का बहुत बड़ा फ़ैन हूं, क्योंकि XUV700 अपने सेगमेंट की सबसे ज़्यादा Hi-tech SUV होने वाली है। और मैं इसी कोशिश में लगा रहता हूँ कि XUV700 की टाइम टू टाइम अपडेट आपके पास लाता रहूँ, लेकिन आपको MG की ग्लोस्टर में सारे फीचर्स देखने को मिल सकते हैं। आइए देखते हैं कि एट ऑटोनोमस ड्राइविंग फीचर्स कौन-कौन से हैं। पहला है ADAS, advance driver assistance system, और दूसरा है अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, और तीसरा फीचर्स है ब्लाइंड स्पॉट असिस्ट, और चौथा फीचर्स है ड्राउजी ड्राइवर डिटेक्टर, और पांचवा फीचर्स है ऑटोनोमस इमरजेंसी ब्रेकिंग, और छठा फीचर्स है लेन कीप असिस्ट, और सातवां फीचर्स है high beam assist LED lights, और सबसे आखिरी फीचर्स की बात कर लें वो एट फीचर्स, उसका नाम है पर्सनलाइज स्पीड वार्निंग सिस्टम। और इस SUV ने सारी ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का ध्यान अपनी तरफ खींच रखा है। इतने सारे Hi-tech features को लॉन्च करने के बाद बहुत सारी वीडियोस और टीजर Mahindra XUV700 की महिंद्रा ने जारी की हैं, जिसमें साफ साफ बातें दिखाई हैं कि XUV700 इस सेगमेंट की सबसे Hi-tech SUV होने वाली है।
और जैसा कि महिंद्रा ने कहा है कि इस गाड़ी के अंदर फर्स्ट इन सेगमेंट आने वाले हैं फ्लश डोर, जो लैंड रोवर और रेंज रोवर की कारों में आते हैं। और महिंद्रा ने अपना एक टीजर वीडियो भी रिलीज किया है, आप इस वीडियो को ध्यान से देख सकते हैं।
You're looking at the door handle of the XUV700. You really are. Hello, first in segment smart door handles. Hello, XUV700.
अगर आपने अभी तक कार ऑटो शो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आती रहे। दूसरा फीचर इसके अंदर मिलने वाला है वो है मर्सिडीज लाइक ट्विन स्क्रीन, जो टेक्नोलॉजी मर्सिडीज के मॉडल से ली हुई है और जो कि बिगेस्ट इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर होने वाला है इस सेगमेंट के अंदर। और इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम में आपको Apple CarPlay, Android Auto, automatic climate control जैसे एडवांस फीचर्स इसके अंदर आपको देखने को मिल सकते हैं। और जैसा कि आप सभी को पता होगा कि मर्सिडीज़ की तरह सीट एडजस्ट करने के लिए जो इलेक्ट्रिक बटन्स हैं वो डोर्स पर दिए हुए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा कूल लगते हैं। और इसके इंटीरियर में आप डिफरेंट ड्राइविंग मोड्स भी देख सकते हैं। लेकिन XUV700 एक फोर बाई फोर ऑप्शन के साथ आने वाली है, लेकिन इसके अंदर आपको डिफरेंट ड्राइविंग मोड्स मोड्स भी मिलेंगे। लेकिन डिफरेंट ड्राइविंग मोड्स आपको टाटा सफारी में ही मिलते हैं, लेकिन टाटा सफारी एक फ्रंट व्हील ड्राइव होने के कारण बेहतर ऑफ रोडिंग नहीं कर सकती। और XUV700 के अंदर आपको फोर व्हील ड्राइव का ऑप्शन भी मिलने वाला है। महिंद्रा अपने XUV700 के अंदर आठ Hi-tech features के साथ XUV700 को लॉन्च करने वाली है, मतलब कि XUV700 fully hi-tech features के साथ लॉन्च होगी, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है और जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट भी है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। अगर आप चैनल पर नए हो और आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आती रहे।
तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। अब बात कर लेते हैं उन आठ ऑटोनोमस ड्राइविंग असिस्टेंस सिस्टम के बारे में कि XUV700 के अंदर ये फीचर्स किस तरीके से वर्क करेंगे। और पहला है ADAS system. XUV700 के अंदर ADAS system लाने के बाद एक्सीडेंट के चांस बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि ये फीचर्स की मदद से आप बेहतर तरीके से ड्राइविंग कर सकते हैं। ADAS system IEB camera और सेंसर से लैस होता है। अगर आपके सामने कोई गाड़ी खड़ी है तो ये सेंस कर लेता है कि आपने ब्रेक्स अप्लाई किए हैं नहीं किए। अगर आपने ब्रेक अप्लाई नहीं किए हैं तो ऑटोमेटिकली ये अपने आप ब्रेक अप्लाई कर देगा, जिससे कि एक्सीडेंट ना हो सके, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है और काफ़ी कूल फीचर्स है। और ADAS system आपको ग्लोबली मार्केट में काफ़ी ज़्यादा कारों में आपको देखने को मिल जाएगा। और दूसरा है एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल। इस फीचर की वजह से आप अपनी कार की स्पीड लिमिट सेट कर सकते हैं। अगर आपके सामने कोई कार चल रही है तो ये क्रूज कंट्रोल डिस्टेंस बनाकर अपनी स्पीड लिमिट को सेंस करती रहेगी। अगर वो सामने की कार अगर एकदम से रुक जाती है तो यह एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल अपनी ब्रेक अप्लाई कर देगा, जिससे कि एक्सीडेंट ना हो सके। ये जितने भी सारे फीचर्स हैं मोस्टली सेफ्टी फीचर्स दिए हुए हैं इसके अंदर, जिससे कि एक्सीडेंट ना हो सके, इसलिए इसके अंदर इतने सारे फीचर्स दिए हुए हैं। और तीसरा फीचर्स है वो है ब्लाइंड स्पॉट असिस्ट। इस फीचर की मदद से अगर आप अपनी कार ड्राइव कर रहे हो और आप राइट में टर्न लेना चाहते हो, लेकिन अचानक से कोई कार साइड से निकलती है तो आपको ये बीप के द्वारा या सेंसर के द्वारा आपको आपको बता देगा कि एक साइड में कार निकल रही है, तो जिससे कि एक्सीडेंट के चांसेस कम से कम हो सके। और चौथा फीचर्स है जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, उसका नाम है ड्राउजी ड्राइवर डिटेक्टर। ये फीचर्स अगर आप अपनी कार्स को काफ़ी लॉन्ग टाइम से ड्राइव कर रहे हो और आपने रेस्ट नहीं लिया है तो ये आपकी ड्राइविंग स्किल को सेंस करके आपको बता देगा कि आपको रेस्ट लेना चाहिए और आप अपनी गाड़ी स्टॉप कर दो। या तो ये फीचर आपको कॉफ़ी पीने के लिए कहेगा या फिर ये फीचर आपको गाड़ी बंद करने के लिए कहेगा। वैसे ये फीचर्स है बड़ा कमाल का, जो काफ़ी कूल है और बढ़िया भी है। और चौथा है ऑटोनोमस इमरजेंसी ब्रेकिंग। ये फीचर्स कार के अंदर AEB कैमरे से और सेंसर से लैस होगा। ये फीचर एनी टाइम एक्टिवेट रहता है। अगर सामने आपकी कार है या कोई वॉल है, कुछ भी है, अगर आप ब्रेक अप्लाई नहीं करते हो तो आपको ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में ब्रेक अप्लाई करने के लिए कहेगा। अगर आप फिर भी ब्रेक अप्लाई नहीं करते हो तो ये ऑटोमेटिकली ब्रेक अप्लाई कर देगा। और छठा है लेन कीप असिस्ट। इस फीचर की मदद से अगर आप हाईवे पे चल रहे हो सिक्सटी माइल पर आवर की स्पीड से, अगर आपकी कार अपनी लाइन से चेंज होती है तो आपको ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में बिलिंग करके बताएगा कि आपकी कार लेन से चेंज हो रही है, जो कि काफ़ी बेहतर सेफ्टी फीचर भी है। और सातवां फीचर है high beam assist LED lights, जो कि आप सभी को पता है कि XUV700 के अंदर बूस्टर हेडलाइट मिलने वाले हैं, जिससे कि हाईवे पर आपकी हेडलाइट्स की रेंज बढ़ जाती है, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है रात को चलाने में। और आखिरी है आठवां पॉइंट, वो है पर्सनलाइज स्पीड वार्निंग सिस्टम, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। आपकी कार के अंदर किसी भी एक फैमिली मेंबर की आवाज़ में ये आपको स्पीड कम करने की बोलेगा कि आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा है, प्लीज़ इसको कम कर लीजिए। कुछ इस तरीके से अगर जो भी आपकी फैमिली मेंबर्स की आवाज़ होगी जो रिकॉर्ड करके इसमें डाली जाएगी, आई थिंक कुछ इस तरीके से होगा। तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग की। टोयोटा फॉर्चुनर और फोर्ड इंडेवर का जो प्राइस है वो शुरू होता है थर्टी लाख से शुरू होकर थर्टी सेवन लाख रुपये तक जाता है एक्स शोरूम। लेकिन XUV700 का प्राइस क्या होने वाला है ये अभी तक ऑफिशियली लॉन्च नहीं हुआ है। बताया जा रहा है कि इसका जो प्राइस स्टार्ट हो सकता है वो फोर्टीन लाख से स्टार्ट होकर ट्वेंटी वन लाख रुपीस तक हो सकता है। लेकिन टोयोटा फॉर्च्यूनर और फोर्ड इंडेवर के अंदर भी आपको इतने हाईटेक फीचर्स नहीं मिलते, लेकिन फिर भी इनका प्राइस इतना ज़्यादा हाई है। तो फिर XUV700 का प्राइस क्या होने वाला है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचती रहे।